हेलो गाइस, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैंने व्रत के लिए recipe बनाई है। यह है aloo lachchha tikki. जैसे कि नवरात्रि चल रहे हैं तो इसमें हर दिन अलग अलग कुछ खाने को मन करता है, तो इस इस recipe को आप 10 मिनट में बनाइए और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो जाती है। और इसके साथ बनाएंगे हरी चटनी। तो इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। चलो इसको बनाते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर चार आलू ले लिए हैं। इनको, इनका मैंने छिलका उतार लिया है और इनको ऐसे घिस लेंगे, बारीक कर लेंगे। अब इसको धो लेंगे। धोने के बाद ये सही क्रंची बन के तैयार होंगे। पानी में धोने से इनका स्टार्च निकल जाएगा और ये क्रंची बन के तैयार होंगे। इसको दो तीन बार करके ऐसे धो लेंगे और इसके बाद हम इसको निचोड़ लेंगे अच्छी तरह से। इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम आधा चम्मच ये सेंधा नमक डाल देंगे और इसमें ये है कुट्टू का आटा, जिसने हमने चार आलू लिए हैं ना, चार चम्मच हम ये कुट्टू का आटा डाल देंगे इसमें। ये बाइंडिंग के लिए है, इसके हम लड्डू बनाएंगे। जो टिक्की बनाने से पहले लड्डू बनाते हैं ना, वो बनाएंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, ऐसे हाथ से इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब ये लड्डू सा बनने लगेगा तब इसके हम लड्डू बना के रख देंगे, टिक्की बना बना लेंगे ऐसे। ये लड्डू बन गया है, अब इसको ऐसे दबा के टिक्की बना लेंगे ऐसे और इसको एक साइड में रख देंगे इन सभी को ऐसे। बहुत ही आसान है ये, दस मिनट में बन के तैयार हो जाती है recipe. इसके हम हमारे ये पांच टिक्की बनी है। अब हम पहले चटनी बनाएंगे, इनको बाद में फ्राई करेंगे टिक्की को। इसके लिए मैंने कुछ पालक के पत्ते लिए, हरी मिर्च ली है और छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है। इन सभी को ऐसे मिक्सी में पीस लेंगे और यहाँ पर मैंने सेंधा नमक डाला है स्वाद अनुसार और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है दही। बहुत ही अच्छी चटनी बन के तैयार हो जाएगी इससे ये। ये देखिए हमारी चटनी बन गई है, हरी चटनी। अब यहाँ पर हम तवा ले लेंगे और इस पर हम घी लगाएंगे। एक चम्मच डाल देंगे इसमें कड़छी भर के घी की, ऐसे ये देसी घी है। fast में तेल या रिफाइंड नहीं खाते हैं, या तो मूंगफली का तेल होना चाहिए या देसी घी होना चाहिए। जब ये गर्म हो जाएगा तब इस पर हम ये साइड में टिक्की टेक देंगे इसके ऊपर ये आलू वाली ऐसे। और अब इसको राउंड राउंड ऐसे घुमाएंगे तवे को, ताकि अच्छी तरह से सिक जाए ऐसे।
जब ये सुनहरी हो जाएगी, जब इनकी साइड पलट देंगे, दूसरी साइड भी अच्छी तरह से इनको हम सेक लेंगे। गैस को मीडियम लो फ्लेम पे रखेंगे। ये देखिए नीचे की साइड सिक गई है ये। अब इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे पलटे की सहायता से ऐसे इसको थोड़ा सा नीचे से ऐसे इसको हटाएंगे, ऐसे साइड पलटने के लिए ऐसे इसको। अब देखिए ये जब जगह छोड़ देगा ना नीचे से, तब इसको ऐसे पलट देंगे। जब ये पक जाएगा जब ये जगह छोड़ देंगे टिक्की। ऐसे दोनों साइड से अच्छी तरह से पका लेंगे, इनको कच्चा नहीं रखेंगे बिल्कुल भी। ये vrat ki recipe है ये। ये देखिए इसको ऐसे राउंड राउंड करके तवे को घुमा लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से इसमें घी चला जाएगा। इस तरह से ये हमारी बनके तैयार हो गई। देखिए अब इन सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना ये। ये देखिए ऐसे ये सिकने के बाद ऐसी हो गई है। इस तरह से हमने ये बना ली है। अब इसको हम सजाएंगे ऐसे। ये पहले टिक्की रख देंगे, इसके ऊपर हम पहले दही डालेंगे। दही में मैंने थोड़ा सा मीठा मिला लिया है और उसको थोड़ा फेंट लिया है। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती हैं ये aloo lachchha tikki. एक बार ज़रूर बनाना। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है ये, खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो जब भी आप fast करो तो इसको ज़रूर ट्राई करना एक बार। इसमें हमने न तो लहसुन प्याज कुछ भी नहीं डाला है, न, न इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर ये थोड़े से पीस डाल दिए टमाटर के बारीक करके।
अब इसमें हम थोड़ी सी डाल देंगे व्रत वाली भुजिया। बहुत ही अच्छी बनके तैयार हो जाएगी ये हमारी aloo tikki.
ऐसे करके इस पर डाल देंगे ये। और ये हमारी aloo lachchha tikki प्लेट बनके तैयार हो गई है। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होती है और 10 मिनट में बन जाती है ये। इसमें ऊपर थोड़ा सा हम सेंधा नमक डाल देंगे ऐसे।
और एक बार फिर से मेरा, मेरी वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बार ये ट्राई ज़रूर करना। और आपको अगर ये मेरी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना।